अगर आपका बच्चा Autism है या Speech delay है, अगर आप जानना चाहते हो तो मेरा वीडियो शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखना। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं दो टॉपिक के ऊपर बात करना चाहती हूँ, कैसे हम घर बैठ के पता लगा सकते हैं कि मेरा बच्चा Autism है या Speech delay है। तो Autism का कुछ साइन होता है, जैसे वो Autism का जो बच्चा होता है आई कांटेक्ट बिल्कुल नहीं रहता है, नेम पे रिस्पॉन्स नहीं करता है, अगर आप बुलाओगे तो नहीं देखेगा, दूसरा टाइप का आवाज़ सुनेगा तो फिर उस आवाज़ में रिस्पॉन्स करेगा। फिर कोई टॉयज़ लेके खेलना नहीं आता है, गाड़ी मिल जाता है तो उसका पहिया देखता है, कोई चीज़ मिल जाता है इसको लाइन लगाना या आवाज़ सुन के डरना या गोल गोल घूमना या तो ऐसे करके हैंड फ्लैपिंग करना या तो बॉडी को रॉकिंग करना, ये सारे कुछ साइन होता है जो Autism बच्चे के अंदर होता है। बार मतलब दूसरा किसी को देख के घर में कोई आता है तो उसको अजीब बिहेवियर प्रॉब्लम हो जाता है, किसी के घर में जाके चिल्लाने लग जाता है और बच्चा एक जगह टिक के नहीं बैठ सकता है। ये Autism का कुछ साइन है। और Speech delay आप कैसे अब मतलब आप खुद कैसे पता लगाओ कि आपका बच्चा Speech delay है, Autism नहीं है। तो Autism का जो साइन है, कुछ साइन मैंने बता दिया, वो अगर आपका बच्चों में है तो आप तुरंत लेट नहीं करना। ये साइन अगर आपका बच्चों में है तुरंत आप उसको असेसमेंट कराइए और थेरेपी शुरू कराइए। अगर जितना लेट करेंगे उतना ही आपको बच्चे को लेट इम्प्रूवमेंट आएगा। सबसे बेस्ट एज होता है दो साल से अगर आपको पता लग जाए आपका बच्चों के अंदर ये सारे प्रॉब्लम है तो आप सोचो आपका बच्चा Autism है, तो उसको असेसमेंट करके उसको फिर थेरेपी शुरू शुरू कराओगे तो टू इयर्स से अगर थेरेपी शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी आपका बच्चा बहुत अच्छे इम्प्रूवमेंट लेके आएगा। तो ये Autism का आ, कुछ साइन मैंने बता दिया। अभी जो मैं बताऊंगी Speech delay. अगर कोई बच्चा नहीं बोल रहा है और उसको स्पीच नहीं है तो कब जाके आप उसको बोल सकते हो जो Speech delay है। तो उसके चार पांच रीजन होता है जो जैसे आपको कैसे पता लग सकता है। जैसे बच्चे अपना एज की बच्चों के साथ, जैसे डेढ़ साल दो, दो साल की बच्चों के अंदर आप उसको खेलने ले जाओगे तो वो बच्चा वो बच्चों के साथ खेलना नहीं आएगा, वो बच्चों के साथ खेलेगा नहीं और बच्चा अकेले रहना पसंद करेगा और दूसरे बच्चों के साथ खेलेगा नहीं, प्लस आई कांटेक्ट भी नहीं देगा और वो चुपचाप रहेगा। तो आप सो मतलब ये जो साइन है इसमें भी हो सकता है आपका बच्चा Speech delay है। ये दूसरी और एक कारण हो सकता है, बच्चा घर के अंदर है तो घर के अंदर दूसरा कोई आया, उसको ना आई कांटेक्ट देना, ना कोई उसको ये नहीं पता चल रहा है घर के अंदर कौन आ रहा है, आसपास में क्या हो रहा है, या कोई आया उससे कुछ पूछा, उसका बातों का आंसर करना या उसको देखना या कुछ पूछना। जैसे नॉर्मल बच्चा होता है तो कोई घर के अंदर आता है, थोड़ी देर बाद वो अगर कुछ पूछे तो आंसर करता है, या उसको देखता है, या स्माइल करता है, या जवाब पूछने, क्वेश्चन पूछने से आंसर देता है। लेकिन जो बच्चा स्पीच ढीले हो गए, अगर वो घर के अंदर है, कोई आया, कौन आया, कौन गया, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है, बाहर की दुनिया के बारे में उसको कुछ पता नहीं लगेगा, वो ध्यान भी नहीं देगा उसको पास कौन आया है, कौन क्या बोल रहा है, क्या क्वेश्चन कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। तो ये वाला साइन भी स्पीच ढीले की हो सकता। और एक रीज़न हो सकता है बच्चा अकेले खेलना पसंद करता है, किसी के साथ घुलना मिलना, किसी के साथ बोलना, कोई उस उससे पूछे नाम क्या है, उसको रिस्पॉन्स नहीं करना, उसको नहीं देखना और हमेशा अकेले रहना पसंद करता है। तो ये भी स्पीच ढीले का रीज़न, स्पीच और लैंग्वेज ढीले का रीज़न हो सकता है। और ये बच्चा आ, मतलब आप तब सोच लोगे इसके अंदर कुछ तो प्रॉब्लम है जो ये किसी से रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है और किसी के साथ खेलना पसंद नहीं करता है। और हमेशा ये देखना है अपना एज की जो बच्चा है उस बच्चा की तरह आपको कैसे पता लगेगा, अपना एज की जो बच्चा है वो बच्चा कितना बोल रहा है और आपका बच्चा कितना बोल रहा है, आपका बच्चा कुछ बोल रहा है या नहीं बोल पा रहा है, और उसकी एज की जो नॉर्मल बच्चा वो कितना बोल पा रहा है नहीं बोल पा रहा है, ये आपको खुद को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप फॉलो करके देखोगे जो आपका बच्चा कुछ भी नहीं बोल पाता है, मीनिंगफुल कुछ भी नहीं बोल रहा है, और जो नॉर्मल बच्चा है वो सब कुछ मतलब एक दो सेंटेंस बोल रहा है, अपना एज के हिसाब से ठीक चल रहा है, तो आपको तो आप समझ लेना चाहिए मेरे बच्चे के अंदर कुछ तो ढीले है जो लैंग्वेज स्पीच ढीले का रीज़न हो सकता है। और बच्चा किसी के साथ घुलना मिलना भी पसंद नहीं करता है। और एक रीज़न हो सकता है अटेंशन का। अटेंशन बच्चा बिल्कुल नहीं देगा, आ, कौन उस उसके साथ क्या पूछ रहा है, कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या कर रहा है, कौन आ रहा है जा रहा है, किसी के बातों का जवाब नहीं देगा। कोई उसको बुलाएगा तो देखेगा नहीं, कोई उसको किस पूछेगा तो आंसर नहीं करेगा। आ, मतलब अटेंशन लेवल इतना डाउन रहेगा तो अटेंशन देगा ही नहीं। तो अटेंशन नहीं देने की मतलब आपको ये समझना चाहिए मेरा बच्चा किसी को बातों का जवाब नहीं देता है, किसी को देखता नहीं है, कोई रिस्पॉन्स नहीं करता है, और अपने तरफ भी आप आप भी अगर कुछ बोलोगे तो आपको भी नहीं देखेगा, इसका मतलब उसके अंदर अटेंशन है ही नहीं। तो अटेंशन नहीं है इसका मतलब उसके अंदर स्पीच लैंग्वेज ढीले होने का कारण हो सकता है, कुछ तो प्रॉब्लम है। तब पेरेंट्स सोचना है जब अटेंशन नहीं दे रहा है, किसी की बातों के कोई ध्यान नहीं दे रहा है, कुछ पूछने से जवाब नहीं देता है, तो इसका मतलब पेरेंट्स ये हमेशा ध्यान रखना है जो मेरा बच्चे के अंदर अटेंशन है ही नहीं, इसलिए वो अटेंशन नहीं दे पा रहा है। इसका मतलब उसको स्पीच और लैंग्वेज डिले भी हो सकता है। अटेंशन होगा तब तो बच्चा अटेंशन देगा। तो हमेशा हम पेरेंट्स को बच्चे को फॉलो करना चाहिए, मेरा बच्चा कहाँ तक गया है, क्या समझ रहा है, क्या नहीं समझ रहा है, अपना एज की बच्चे के हिसाब से चल रहा है नहीं चल रहा है। हर एक बच्चा अपने लेवल पे चलता है, इसका मतलब ये नहीं नॉर्मल बच्चा नॉर्मल बच्चा भी सबका ग्रोथ बराबर नहीं होता है। फिर भी पेरेंट्स हमें ये ध्यान रखना है, नॉर्मल बच्चों से उतना मतलब बराबरी ना भी करे, दूसरे बच्चों के बराबरी ना भी करे, कुछ तो हमारा बच्चा बोल पाए, अटेंशन दे, एक वर्ड बोल पाए या सेंटेंस छोटा छोटा सेंटेंस बोल पाए, तब आपको लगेगा जो मेरा बच्चा स्पीड ढीले नहीं है, मेरे बच्चों में प्रॉब्लम नहीं है। अगर कुछ भी ना रिस्पॉन्स करे, अटेंशन ना दे, तो आपको तब ये सोचना चाहिए शायद मेरा बच्चा स्पीच ढीले हो सकता है। और एक रीज़न आप फॉलो कर सकते हो, जैसे बच्चा एक साल की बच्चा जो हो जाता है, वो एक साल की बच्चा अगर बोल भी ना पाए, अगर कोई चीज़ के बारे में आप पूछो जो फैन का है, लाइट का है, तो बच्चा ऐसे इशारा करके दिखा सकता है। तो अगर बच्चा आपका बात सुन के आपको पॉइंट करके दिखाए तो वो बच्चा बिल्कुल ठीक है। पॉइंट करना और इमिटेशन करना, एक साल में बच्चे को इमिटेशन करना भी आ जाता है। जैसे आप कोई पोएम सिखाओगे तो आपका बॉडी लैंग्वेज देख के बच्चा इमिटेशन कर लेता है। आप क्लैपिंग करोगे, जैसे आप ऐसे ऐसे करके क्लैपिंग करोगे तो एक साल की बच्चा तो आपको देख के क्लैपिंग करेगा, आपका बॉडी लैंग्वेज क्लैपिंग करेगा, आपका बात सुन के इशारा करेगा, पॉइंटिंग करेगा। आप पोएम बोलोगे तो पोएम में आप जैसे एक्शन करोगे, आपका बॉडी लैंग्वेज का एक्शन इमिटेशन करने की कोशिश करेगा, टाटा करने की कोशिश करेगा। आप अगर बोलोगे टाटा करो, बाय बाय करो, आप अगर टांग बाहर निकालोगे और उसको दिखाओगे वो भी करेगा। क्लैपिंग करना आप सिखाओगे, आप क्लैपिंग करोगे तो आपको देखो क्लैपिंग करेगा। तो मतलब आपको बिल्कुल आ, मतलब इमिटेशन करने लग जाए, पॉइंटिंग करने लग जाए तो बच्चा आ, वो नॉर्मल होता है। अगर ये सारे बात ना कर पाए एक साल तक बच्चा, आपको पॉइंटिंग करना, आपको इमिटेशन करना, क्लैपिंग करना, बाय बाय करना, तो आपको तब सोचना चाहिए मेरे बच्चों में कुछ तो प्रॉब्लम है, तो ये साइन भी Speech delay की हो सकता है। और एक साल की बच्चा पोएम करने से जैसे आप करोगे, जैसे बा बा ब्लैक शीप या ट्रेन चलने का ऐसे झिक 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 ऐसे करोगे, मतलब कुछ भी इमिटेशन करोगे तो एक साल का जो नॉर्मल बच्चा होता है वो कर लेता है। अगर जो बच्चों में प्रॉब्लम होता है, अगर आपका बच्चा Speech delay हो तो ये इमिटेशन और पॉइंटिंग आपको बच्चा नहीं कर पाएगा। तो आप सोच लेना आपका बच्चा शायद ये वाला रीजन है आपका बच्चों में, तो शायद स्पीच ढीला हो सकता है, स्पीच ढीले के कारण हो सकता है। और एक रीज़न आप फॉलो कर सकते हो, कोई बच्चों से पूछे जब बच्चा तुम्हारा नाम क्या है, तो उसका नाम अगर रिमी हो तो वो बोलेगा मेरा नाम रिमी है। मतलब आप जितना सिखाया बच्चा उतना ही बोलेगा, उसके ऊपर से एक सेंटेंस भी नहीं बोल पाएगा। उसका मतलब बच्चे को खुद से सेंटेंस बोलना नहीं आता है। सेंटेंस मतलब आप सिखाया उसका नाम रिमी है तो वो रिमी बोलेगा, आप सिखाया खाना खाया तो वो बोलेगा खाना खाया, या तो आप जो बोलोगे आपके साथ साथ बात रिपीट करेगा। और क्वेश्चन पूछोगे तो एक दो क्वेश्चन के आंसर जो आपने सिखाया बस उसका ही आंसर कर पाएगा। तो उसका मतलब आप खुद से जो बच्चा सेंटेंस बनाना नहीं आता है, जो बच्चे को, छोटे बच्चे भी एक वर्ड मीनिंगफुल बोल लेता है, एक दो वर्ड की सेंटेंस बोल लेता है, जो बच्चा ये नहीं कर सकता है डेढ़ साल के बाद, तो आप सोचो वो बच्चे में प्रॉब्लम है, इसलिए वो सेंटेंस खुद से नहीं बना पाता है, वर्ड खुद से नहीं बोल पाता है, जितना आप सिखाया बस उसको ही वो रिपीट कर रहा है। तो इसका मतलब ये साइन हो सकता है आपका बच्चों में स्पीच लैंग्वेज डिले है। एक साइन है डेढ़ साल तक अगर बच्चा एक भी वर्ड मीनिंगफुल नहीं बोले, जैसे बच्चे को मामा बोलना आता है, माँ को ही मामा बोले तो ठीक है, अगर घर में माँ को मामा बोल रहा है, पापा को भी मामा बोल रहा है, दादी को भी मामा बोल रहा है, मतलब घर में जो है सबको मामा मामा बोल रहा है। जैसे पा बोल रहा है तो सबको ही पा बोल रहा है, जैसे ऊ ऊ करके बोल रहा है तो सबको ही एक ही आवाज़ मतलब ऊ ऊ करके साउंड निकाल रहा है। फिर जैसे ये एक बॉटल है, तो अगर बच्चों से पूछो ये क्या है, तो बॉटल को अगर बॉटल बोले, मीनिंगफुल ये बोलना होता है, बच्चे डेढ़ साल तक मीनिंगफुल बोल लेता है। अगर बॉटल को बॉटल बोले तो मीनिंगफुल होता है, बॉटल को अगर बॉटल ना बोले दूसरा कुछ बोल दे, इसका मतलब बच्चा मतलब कोई मीनिंगफुल उसको बोलना नहीं आता है, उसको स्पीच और लैंग्वेज में प्रॉब्लम है, इसलिए बच्चा बॉटल को बॉटल नहीं बोल पा रहा है। आप एक गिलास दिखाया, जैसे एक गिलास है, अगर आप पूछो ये क्या है, गिलास है, अगर गिलास को बच्चा गिलास बोले डेढ़ साल तक तो आप सोचोगे बच्चा ठीक ठाक है। यार गिलास को अगर गिलास ना बोले दूसरा कुछ बोले, उसको गिलास के बारे में पता ही नहीं है, मीनिंगफुल पता ही नहीं है। अगर मीनिंगफुल ना बोले तो बच्चे, तो अब आपको सोचना चाहिए मेरे बच्चों में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो बच्चे को अगर ऐसे प्रॉब्लम रहे आपको पता लगे तो बच्चे को लेके बैठ के नहीं रहे। थ्री इयर्स तक आपका बच्चा ठीक से बोल नहीं पाए, आपका बच्चे को थ्री इयर्स तक सेंटेंस नहीं बोलना आता है, टू वर्ड की सेंटेंस, तो सेंटेंस खुद से बना नहीं पा रहा है। अगर कोई कुछ बोल रहा है जिसका आ, किस कोई चीज़ों का नाम बोल रहा है, नाउन बोल रहा है, तो उसके साथ आ, मतलब भार ऐड करना नहीं आता है, खाना को अगर खाना बोले, जो खाना खाना है वो नहीं बोल पा रहा है, मतलब तीन साल तक सेंटेंस नहीं बोल पाए, टू वर्ड की सेंटेंस, तो आपको बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना, आपको सोचना है आपको बच्चों में प्रॉब्लम है। ये सारे रीज़न Speech delay की हो सकता है, क्योंकि जो बच्चे को Speech delay होता है वो कभी-कभी नाउन बोल देता है, मतलब नेम बोल देता है, लेकिन उसके साथ जो नाम के साथ जो काम होता है, जो बाहर क्या कर रहा है, काम क्या कर रहा है, तो वो नहीं बोलना आता है। कोई कोई बच्चा एक एक वर्ड बोल भी देता है लेकिन सेंटेंस नहीं बोल पाता है। तो आपको लेट नहीं करना, तुरंत आपको सोचना चाहिए आपका बच्चों में प्रॉब्लम है। तो स्पीच ये भी Speech delay के कारण हो सकता है, स्पीच लैंग्वेज की प्रॉब्लम हो सकता है। तब आपको क्या करना है, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास तुरंत जाना चाहिए, देर नहीं करना। जितना छोटा एज में आप अपना बच्चे को स्पीच पैथोलॉजिस्ट के पास, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास ले जाओगे, आपका बच्चे को असेसमेंट करोगे और आपका बच्चे का ट्रीटमेंट शुरू कर दोगे, थेरेपी शुरू कर दोगे, उतना जल्दी आपका बच्चों के अंदर इम्प्रूवमेंट आ जाएगा और आपका बच्चा सब कुछ बोलने लगेगा, सेंटेंस भी बोलने लगेगा। अगर आप सोचोगे नहीं फाइव इयर्स तक मेरा बच्चा बोल लेगा तो काफ़ी लेट हो जाएगा। बच्चे को एज जितना ज़्यादा बढ़ जाता है इम्प्रूवमेंट लाना उतना ही मुश्किल होता है। अगर टू इयर्स तक आपको लगे आपका बच्चा वर्ड नहीं बोल पा रहा है ठीक से, मीनिंगफुल नहीं बोल पा रहा है, सेंटेंस नहीं बोल पा रहा है, थ्री इयर्स तक टू वर्ड की सेंटेंस नहीं बोल पा रहा है, आपका बच्चा अकेले रहना पसंद करता है, जितना रीज़न मैंने बताया Speech delay की, अगर वो है तो आपको तुरंत लेट नहीं करना, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास जाओ, बच्चे का असेसमेंट करो और बच्चे का थेरेपी शुरू कर दो। जब तक आप स्पीच पैथोलॉजिस्ट के पास नहीं जा रहे हो तब तक आप घर पे ये नहीं करना जब बच्चे नहीं बोल रहे, नहीं समझ रहे तो हमें चुप रहना है। तब तक आप बच्चों के साथ बोलते रहो, बच्चों के साथ, बच्चे को हर एक चीज़ दिखाते रहो, बच्चों को बिजी रखो। उसके और उसके बाद ही आप तुरंत लेट नहीं करना, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास जाके थेरेपी शुरू कर दो तो आपका बच्चा बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट करेगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो Like Share Subscribe जरूर करना, Comment करके ज़रूर बताना। तो ये मेरा नॉलेज था जो मैंने देखा, मतलब मेरे दिमाग में जितना नॉलेज आया Speech delay और Autism के ऊपर, वो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। आप लोग ये सारे बात अगर आपको बच्चों के अंदर है तो आप लोग प्लीज़ पेरेंट्स लेट नहीं करना, तुरंत असेसमेंट करिए और थेरेपी शुरू कर दीजिए, तो आपका बच्चा बहुत अच्छा करेगा, बहुत आगे जाएगा। तो आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी लेके फिर आप सब लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you.